हेलो बेबी कॉन पुला बनाने के लिए हमें चाहिए दो कप मैरिनेटेड राइस मैरिनेट करने के लिए दो कप राइस को अच्छे से धो कर उसमें एक कप दही एक चमच पुदीना पाउडर यहाँ पे आप पुदीने के फ्रेश पत्ते भी इस्तमाल कर सकते हैं एक चमच अध्रकलसन पेस्ट अच्छे से मिक्स करें और आधे घंटे के लिए मैरिनेट करें एक खप स्लाइस केया हुआ बेबी कॉन एक खप स्लाइस केया हुआ प्याज दो चमच गी एक या दो कोईली के टुकडे एक कप हरे मतार एक कप स्लाइस में कटा हुआ गाजर दो तेज पत्ते दो से तीन दालचिनी, साथ से आठ लॉंग, आठ से नौ काली मिर्च, तीन से चार हरी इलाइची, एक से दो जावी त्री, एक चमच अध्रकलसन पेस्ट, एक चमच जीरा मीडियोम आज पर तेल गरम करें, उसमें तेज पत्ता, और सारे मसाले डालकर अच्छे से मूल ले प्यास डाले दीमी आज पर कोईला सेखने के लिए रखे अध्रकलसन पेस्ट बेबी कॉन मतर गाजर अच्छे से मिक्स करें स्वाद के लिए नमक डाले सबजी के बीच में बावल रखे उसमें सेका हुआ कोईला रखकर उपर से घी डाले घी डालते ही उपर से ढखकन लगाए और दो मिनिट तब इसे तंदू फ्लेवर दे लाद के लिए के लिए मिक्स करें क्वाद कोईला वूप्या को लिए गज्या पार पार मरिनेटेड राइज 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 नमक गीन अचैसे मिक्स करें दो कप पनी 15-20 मिनट तक पकाएं पक जाने के पाद गर्मा गर्म सब कीजिए 15-20 मिनट राइज 15-20 मिन दो 16-21 मेंट máis ताल क्मदद करता है दो नह समय अजयत अजयत लिससी बाति थाल झाल झाल